Hello everyone, welcome to mommy daughter cooking channel. Hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हमने बनाया है कुछ मीठा गुड़ का खीर। गुड़ का खीर तो आप सभी ने खाया होगा, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आज हमारे इस खीर के रेसिपी को पूरा जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए और अपना रिव्यू शेयर करना हमारे साथ बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे पहले हमने एक सॉस पैन पे लिया है एक लीटर पैकेट का दूध। आप लोग चाहे तो गाय का भी यूज़ कर सकते हो। तो अब हम दूध को उबाल लेंगे। जब तक दूध में उबाल आता है, चलिए देखते हैं हमें खीर बनाने के लिए कितना चावल चाहिए और क्या-क्या ऐड करेंगे हम खीर में। यहाँ पे हमने एक कटोरे में लिया है चावल 150 ग्राम। ये है Joha Rice, जो असम का एक स्पेशल राइस होता है, जिसका खुशबू बहुत दूर दूर तक फैलता है। इसका हम पुलाव भी बनाते हैं, तो एक बार ज़रूर से इस राइस को ट्राई करिए। गुड़ का खीर बना रहे हैं तो गुड़ तो हमें चाहिए ही। तो यहाँ पे हमने आधा कटोरे से थोड़ा कम गुड़ लिया है, क्योंकि हम खीर में ऐड करेंगे Condensed Milk और दूध पाउडर। तो अगर हमें लगे कि मीठा कम हो रहा है खीर में तो हम बाद में और गुड़ ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हमने एक कटोरा में छोटे कटोरे से लिया है Condensed Milk. सेम साइज़ के कटोरे से यहाँ पे हमने आधा कटोरे से भी कम लिया है दूध पाउडर। Dry fruits में हमने लिया है काजू, थोड़े से किशमिश, दो से तीन इलायची, तेज पत्ते। इनको हम गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे। यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा कोकोनट पाउडर। ये कच्चा कोकोनट जो है ना उसका पाउडर है, तो ये एग्जैक्टली पाउडर भी नहीं है। थोड़े से आलमंड्स यानी कि बादाम, इसको रात को ही भिगो के रखा था और काट लिया है हमने। यहाँ पे दूध भी उबल चुका है, तो चलिए अब हम डाल देते हैं चावल को दूध में। चावल को हम अच्छे से डाल के मिला लेंगे। यहाँ पे अब हम डाल देंगे इलायची और तेज पत्ते और इनको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। इलायची को कूट के डालिएगा थोड़ा सा। अब हम चावल को पकने के लिए गैस स्टोव को सीम में कर देंगे, यानी कि लो फ्लेम में। बीच-बीच में हम थोड़ा सा हिलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से ज़्यादा गाढ़ा होके लग ना जाए। तो यहाँ पे 15 से 20 मिनट हो चुका है और हमारे चावल अच्छे से पक चुके हैं, जैसा हमें खीर के लिए कंसिस्टेंसी चाहिए। अब हम ऐड कर देंगे दूध का पाउडर। दूध का पाउडर को भी हम अच्छे से मिला लेंगे और फिर हम डाल देंगे Condensed Milk.
Condensed milk के साथ ही हम डाल देंगे गुड़। यहाँ पे कटोरे में चिपक गया था तो हमने निकाल लिया है उसको अच्छे से। गुड़ को हम डाल के हम अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लेंगे। यहाँ पे अब हमार, हम डाल देंगे गुड़ को गलते ही हम डाल देंगे Dry fruits. आधे हमने डाले हैं और आधे हम रख देंगे गार्निशिंग के लिए। तो अब यहाँ पे हमने टेस्ट किया था तो थोड़ा मीठा कम लगा तो हमने थोड़ा सा और आधा कटोरा गुड़ ऐड कर दिया है और इनको दो मिनट हमने अच्छे से उबाल लिया और फिर डाल दिया है कोकोनट, जो Grated Coconut थे ना, उनको हमने डाल दिया और आधा हमने गार्निशिंग के लिए रखा है। कोकोनट डालते ही हम बस इसको मिक्स करके गैस को ऑफ़ कर देंगे। और चलिए अब हम खीर को निकाल लेते हैं बाउल में। खीर बन के रेडी हो चुका है। अब हमने जो बाकी का रखा था काजू, किशमिश, बादाम वगैरह, उसको हमने गार्निश कर दिया है ऊपर से। थोड़े से हम यहाँ पे Kesar डालेंगे, दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। दूध में मिला के हमने नहीं डाला क्योंकि सबको इसका फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है। और ऊपर से थोड़े से जो हमने लास्टली डाल दिया Grated Coconut. और यहाँ पे हमारा खीर गुड़ का बन के रेडी है। अगर आप लोगों को भी हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक, share, comment करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.